हेलो स्टूडेंट्स ये आपके क्लास फिप्त की उर्दू की बुक है उर्दू परिदी तो जैसा कि हम इसका सबक नमबर एक बढ़ चुके है तो आज हम इसका सबक नमबर दो पढ़ेंगे जिसका नाम है रेल गाड़ी यानि इस सबक में जो है आपको बताए गए रेल गाड़ी कैसे वजूद में आई और किसने बनाई है चलिए हम देखते हैं जेम्स वार्ट एक अंग्रेज का लड़का था यह जो जेम्स वार्ट है वो किनके लड़के थे एक अंग्रेज के लड़के थे उसका बाप अपने में मन नहीं लगता था और वे पढ़ाई भी बिल्कुल नहीं करता था नहीं पढ़ाई पर ध्यान देता था इसको ड्राइंग का बहुत शौक था और वे भी अपने बाप की तरह एक माहीर बढ़ई बनना चाहता था यानि जेम्स वार्ट को जो है ड्राइंग करने बैटे रहते हैं वहाँ चूले पर एक केतली रखी थी उसमें पानी उबर रहा था जिसमें क्या था पानी उबर रहा था और भाप निकल रही थी जेम्स वार्ट ने गवर से देखा भाप की ताकश से ढखन बार बार उपर को उड़ता और फिर नीचे गिर जाता है यानि जेम्स वार्ट उसे ध्यान से देखते हैं कि किस तरह भाप की ताकश धकन को बार बार ऊपर कर देती है उसके बाद जो है वो नीचे गे जाता है वह बहुत देर तक यह तमाशा देखता रहा जेम्स वार्ट ने यह आजमाने के लिए भाप में कितनी ताकत है उस पर कोईला रख दिया यानि कि जेम्स वार्ट जो है वो तमाशा बहुत देर तक देखते हैं उसके बाद क्या करते हैं यह जानने के लिए कि भाप में कितनी ताकत है उस पर क्या रख देते एक कोईला रख देते धकन फिर उठा का फिर उठा कोईला एक सब्सक्राइब पर जाता है वह समझ गया कि वाप में बहुत जाता है उसके दिमाग में एक नई चीज एजात करने की तर्कीव ए, जैमस वार उते हैं, वो बहुत से तज्रिबे करते हैं, उसके बाद जो है, उने, उनके दिमाग में एक नई चीज एजात मतलब था बनाने का ख्याल आया, और उसने भाफ की ताका से चलने माला एक इंजन बनाने में कामियाबी हासिर, और जो इस इंजन का पहिया था वो भाव की जो कुवत है उससे घूमता था इस इंजन में लक्री और कोईला जला कर पानी घरम किया जाता था और जो ये इंजन था इसमें जो है लक्री और कोईला जला कर पानी घरम किया जाता था कुछ दिनों बाद उस इंजन में सुधार करके जार्ण स्टीफन ने लोहे की पट्री पर चलने वाला इंजन बनाया यानि जेम्स वार्ट ने भाव का इंजन बनाया था उसके कुछ दिन बाद जो है उस इंजन में सुधार करके जार्ण स्टीफन जो होते वो लोहे की पट्री पर चलने वाला जो इंजन है वो तैयार करते हैं उसके पीछे डबे जोड़ कर पहली रेल गारी बनाए और फिर उसके बाद जो है वह इंजन के पीछे जो है डबे जोड़ देते और पहली रेल गारी जो है वो वजूद में आती है फिर तो दुनिया भर में पट्रियों पर छुक छुक करती रेल गारी द जो है सफर करना मुश्किल होता था यानि लोगों को कहीं जाने के ज्यादा वक्त लगता था लेकिन जब रेल वजूद में इसके बाद जो होता है दिनों का सफर जो कुछी घंटों में तै हो जाता था माल एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में मदद ली और एक शहर से डूसर बना कर बना के निग जो काफिला बना कर जो होरों पर सफर कर था रही हो यहां कि दो लोग कहले के लोग काफिला बनाकर डाकूं रोगकर का वगेरा का सामना तो है करना पड़ता था और उनके जो माद होते थे और जो सामान होते थे वो डाकु लोग जो चीन मीडे ते इसे लिए कहा जारा कि जब रेल गारी वजूद मैच उसकी वज़ा से बहुत से लोगों की जो मुसीबत और पहशानियां थी वो खताम हो गया इसे भोचने लगे लेकिन अब चुचुचप करने वाले बहात के ऑफ पुराने आदगार बन चुकए जो पहले बहात के इंजन उते थे वह अब नहीं होते हैं क्योंकि बहुत पुराने हो चुकह कि ये रेल गारी में मज़ीद तरक्य बाप के बजाए रेल गारी अब डीजल और विजली की ताक़ा से चलती है यानि के पहले जो एंचन था वह बहुत होती है ने अपर बिजली को इनजन होता है इसकी ताके än रे वहत तेज होती है तो स्टूडेंस आपका जो यह सब्बक था यही पर खत्म होता है आप इस अची तरह से पढ़िए और समझेए